तो फ्रेंड, स्वागत है मिक्स ड्राइंग चैनल में। आज हम प्राकृतिक दृश्य बनाना बहुत सरल तरीका से सिखाऊँगा इस वीडियो में। फ्रेंड, प्राकृतिक दृश्य बनाना बहुत आसान है। हमें हल्की लाइन का प्रयोग करके पौधे को बनाना चाहिए। सेकेंड पौधे में जो मैं लाइन बना रहा हूँ, बहुत हल्की लाइन है। इसी प्रकार आप बनाएँ। पत्तियों के लिए गोलाकार, कहीं पर तिरछाकार, टेढ़ी और गोलाकार रेखाओं का प्रयोग करके पत्तियाँ बना लेते हैं। जो रेखा बाहर है, उसको मिटा लेते हैं। झोपड़ी बनाने के लिए भी हल्की रेखाओं का प्रयोग करें। आप देख रहे हैं कि जो हल्की लाइन थी उसको मैं क्या किया हूँ धीरे धीरे क्या किया, डार्क किया हूँ। वैसे आप भी कर लें, रेखा को डार्क कर लें। प्राकृतिक दृश्य में धरातल का हम प्रयोग करते हैं। धरातल के लिए मैं हल्की लाइन का प्रयोग करने के बाद उसको डार्क किया हूँ। देखिए फ्रेंड, रेखा को कहीं पर तिरछा कीजिए, कहीं पर ऊपर ले जाइए, ऐसे कर कर धरातल को ड्राइंग कर लीजिए। जब ड्राइंग हो जाने के बाद धरातल की लाइन को साफ साफ बना लें। आप देख रहे हैं कि अब धरातल मैं बना लिया हूँ। वैसे जहाँ जहाँ पर रेखा टूटी है उसको सही कर लें। आकाश की सुंदरता के लिए पक्षियों का होना आवश्यक है, इसलिए आकाश में भी हम कार्य करेंगे। आकाश में चिड़िया भी हम बनाए हैं। लाइन को पुनः सही करते हुए सभी को डार्क करते हैं। देखते हैं कहीं भी ऐसी तो नहीं है कि लाइन हल्की है। सभी लाइन को क्या करें, डार्क कर लें। डार्क होने के बाद ही हम यहाँ पर धरातल के लिए पीला कलर का प्रयोग किया हूँ। धरातल में हल्का शेड दे रहा हूँ। फ्रेंड ध्यान दें, जहाँ पर लाइन डार्क है वहाँ पर भी पेंसिल के जो कलर है उसी के द्वारा मैं डार्क किया हूँ। जहाँ जहाँ पर पहले टोन में हल्का पेंसिल चला रहे हैं। इस प्रकार जिस प्रकार मैं चला रहा हूँ वैसे आप भी चलाएं। पौधे में भी प्रथम टोन में हल्का ही बनाया गया है।
पौधे में देखिए नीला कलर से मैं हल्का बना रहा हूँ। कहीं कहीं पर कलर का प्रयोग चेंज कर कर आप भी कर लें, जिससे कि वह अलग पौधा दिखे। हल्का ही कलर करते हैं। फ्रेंड, प्रथम टोन हमेशा हल्का ही करते हैं। कोई भी कलर से करें तो हम क्या करेंगे कि हल्का ही प्रयोग करेंगे। देखिए पौधे के पत्तियों के लिए मैं क्या कर किया हूँ, हल्का ही कलर का प्रयोग किया हूँ। प्रथम टोन में हमेशा हल्का ही कलर प्रयोग करें। जिस प्रकार मैं कलर कर रहा हूँ वैसे आप भी करें। देखिए हल्का कलर का प्रयोग करते हुए पूरे पौधे की पत्तियाँ बना लेते हैं इस प्रकार। प्रथम टोन हमेशा हल्का ही कलर का प्रयोग किया हूँ। जहाँ जहाँ आप देख रहे हैं सब में क्या है, हल्का ही कलर का प्रयोग किया हूँ। चाहे वह मनुष्य हो, चाहे वह पौधा हो, चाहे वह झोपड़ी क्यों न हो, सब में क्या है, हल्का ही कलर का प्रयोग प्रथम टोन में किया गया है। आकाश को भी हल्का ही कलर का प्रयोग करें। जैसे मैं कर रहा हूँ आकाश में, वैसे आप भी करें। देखिए प्रथम स्ट्रोक हल्का ही कलर से प्रयोग करना चाहिए, जैसे सभी में हल्का ही कलर का प्रयोग किया गया है। आप देख रहे हैं जहाँ पर भी है वहाँ पर क्या है, हल्का ही कलर दिखा रहा है।
इस प्रकार प्रथम स्ट्रोक समाप्त होने के बाद ब्लैक पेन से लाइन को सही कर देते हैं, सभी लाइन को सही कर लें। ब्लैक पेन से की सहायता से सभी लाइन को क्या करें, सही कर लें। अब इसके बाद सेकेंड स्ट्रोक के कलर का प्रयोग करते हैं। देखिए डार्क अप करते हैं। आकाश को भी डार्क किया गया है। पौधों की पत्तियों में भी डार्क किया गया है। देखिए जिस प्रकार मैं कर रहा हूँ वैसे आप भी करें। ब्लैक पेन से आप भी कर सकते हैं। सभी पौधों में ब्लैक पेन की सहायता से जिस प्रकार मैं किया हूँ वैसे करें। अब धरातल को लिए घास बनाने के लिए जिस प्रकार मैं बना रहा हूँ वैसे आप भी बना सकते हैं। धरातल में कहीं पीला, कहीं अन्य कलर का भी प्रयोग कर दें। जैसे देख रहे हैं आप वैसे भी करते हुए सेकेंड स्ट्रोक बना लेते हैं। सेकेंड स्ट्रोक समाप्त होने के बाद आप देखिए थर्ड स्ट्रोक में भी कार्य करना चाहिए। अब थर्ड स्ट्रोक जहाँ दूर की वस्तु है वहाँ पर कम कलर का प्रयोग करें, जहाँ पास की वस्तु है वहाँ पर डार्क का प्रयोग करें, जो पास पास है उस पर ज़्यादा कलर का प्रयोग करते हैं। आप देख रहे हैं जो प्राकृतिक दृश्य सुंदर बन रहा है। ऐसे करेंगे तो आप भी बना सकते हैं अच्छा प्राकृतिक दृश्य। प्रयास करने से ही कलर अच्छा बन सकता है।